स्वागत है आप सभी का BYJU'S एग्जाम प्रेप IAS में और आपका स्वागत है उस साप्ताहिक सर्वेक्षण में अंतर्राष्ट्रीय घटनाओं के, जिसे हम खास तौर से तैयार करते हैं आपके लिए जो प्रतियोगी हैं, प्रत्याशी हैं सिविल सर्विस परीक्षाओं के लिए। हमारा प्रयत्न हमेशा यह रहता है कि हम देखें कि जो अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम है वो किस प्रकार भारत की विदेश नीति के नियोजन, संपादन, क्रियान्वयन को प्रभावित करता है, किस तरह हमारे राष्ट्रीय हित इससे संचालित होते हैं और कैसे भारत इन घटनाओं का मुकाबला करने के लिए अपने को तैयार रख सकता है। ये एक बड़ी विचित्र स्थिति है कि जो हमारी आंतरिक राजनीति होती है वो हमारी विदेश नीति को प्रभावित करती है और जो अंतर्राष्ट्रीय घटनाक्रम होता है वो भी एक हद तक हमारी आंतरिक राजनीति पर अपना प्रभाव डालता ही डालता है। इस सप्ताह कुछ ऐसा ही हुआ जब सत्तारूढ़ पार्टी के कुछ जो आधिकारिक राष्ट्रीय प्रवक्ता हैं उन्होंने कुछ गैर जिम्मेदाराना वक्तव्य दिए, जिसको लेकर भारत के विरुद्ध आक्रोश काफ़ी भयावह रूप से भड़का लगभग सभी मुस्लिम शासित राज्यों में, और भारत को मजबूर होकर भारत सरकार को ये कहना पड़ा कि इसके लिए वो जिम्मेदार नहीं है। एक तरह से घुमा फिराकर माफ़ी मांगने की स्थिति भारत के विदेश मंत्रालय के लिए पैदा हो गई थी। कई लोगों को लगता है कि भारत की ऐसी मानहानि पहले नहीं हुई है। इस घटना का विस्तृत विश्लेषण करना हमारे लिए ज़रूरी है। एक दूसरी घटना जो महत्वपूर्ण समझी जाती रही है वो ब्रिटेन में प्रधानमंत्री के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव का संसद में लाया जाना था। लोगों को लगता था कि पार्टी गेट से बदनाम बोरिस जॉनसन शायद इस बार अपना बहुमत गंवा दें और उन्हें इस्तीफा देने को बाध्य होना पड़े, मगर जिन्हें कहते हैं वो मुकद्दर के सिकंदर हैं और इस अविश्वास प्रस्ताव को वो झेल गए हैं। इसका अर्थ ये है कि अगले एक साल तक कोई दूसरा अविश्वास प्रस्ताव उनके विरुद्ध नहीं लाया जा सकता है। मगर हकीकत यह है कि उनका प्रधानमंत्रित्व तो कमज़ोर हुआ है और उसका क्या प्रभाव ब्रिटेन की आंतरिक राजनीति पर पड़ेगा, आयरलैंड और स्कॉटलैंड के साथ उनके संबंधों पर पड़ेगा, यूरोप के साथ पड़ेगा और भारत के साथ पड़ेगा, इस पर भी हम विचार करेंगे। एक और महत्वपूर्ण घटना जो घटी है वो भारत के विदेश मंत्रालय के एक सचिव काबुल की यात्रा पर गए। उन्होंने शीर्षस्थ तालिबान नेताओं से मुलाकात की और उनका कहना था कि तालिबान को मान्यता देने की पेशकश नहीं थी, बल्कि मानवीय आधार पर जो सहायता भारत पहुंचाना चाहता है निरंतर वहां की मानवीय त्रासदी को रोकने के लिए, कम करने के लिए अफगानिस्तान में, उसी के सिलसिले में यात्रा की गई थी। मगर लोगों को लगता है कि दरवाज़ा जो अब तक बंद था भारत के अफगानिस्तान में पुनर्प्रवेश का, वो थोड़ा सा ही सही फिर से खुला है। इसका विवेचन भी हम करेंगे। दूसरी ओर 104 5 दिन पूरे होने को आ गए हैं, रूस और यूक्रेन का संग्राम जारी है और इसकी जो तबाही यूक्रेन की हुई है उसके अलावा जो इसका परिणाम पड़ रहा है, जो असर देखने को मिल रहा है विश्व भर की खाद्य सुरक्षा पर, उसका विवेचन करने का समय अब आ गया है, क्योंकि कई अनेक ऐसे देश हैं जहां ईंधन की सुरक्षा, ऊर्जा सुरक्षा और खाद्य सुरक्षा, वो श्रीलंका हो, वो मध्य पूर्व के कुछ देश जो तेल उत्पादक निर्यातक नहीं है वो हो, या भारत जैसा विकासशील देश हो, इन सब पर इसका प्रभाव पड़ता है। और इतना ही नहीं, यूक्रेन में जो हथियारों के कल पुर्जे बनाए जाते थे, जिन जिनका निर्यात पहले वहाँ से रूस को, फिर रूस से ऐसे देशों को होता था भारत जैसे, जो उस पर निर्भर रहते हैं, उस पर भी विचार करना हमारे लिए ज़रूरी है। सबसे पहले हम चर्चा करना चाहेंगे उस संकट की जो आकस्मिक रूप से अचानक हमारे सामने पैदा हुआ पिछले सप्ताह। विस्तार में जाने से पहले, विश्लेषण करने के पहले संकट का चर्चा कर लें। संकट ये था कि सत्तारूढ़ भाजपा पार्टी के कुछ राष्ट्रीय प्रवक्ताओं ने एक टेलीविज़न परिचर्चा के दौरान और सामाजिक माध्यम में, सोशल मीडिया में कुछ ऐसी टिप्पणियां की जो अशोभनीय थी, अभद्र थी और पैगंबर मोहम्मद की शान के खिलाफ गुस्ताखी समझी जा सकती थी। हमको ये समझना बहुत महत्वपूर्ण है कि जब किसी भी पार्टी के प्रवक्ता किसी ऐसी सार्वजनिक बहस में हिस्सा लेते हैं, उन्हें इस बात का हमेशा एहसास रहना चाहिए कि उनकी टिप्पणियों का क्या असर भारत के राष्ट्रहित पर पड़ सकता है। भारत की सरकार का रवैया हमेशा ये रहा है कि ये हमारा आंतरिक मामला है, हमें पता है कि हम जिसे हेट स्पीच कहते हैं, जो भड़काऊ वक्तव्य कहते हैं, उन पर काबू कैसे पा सकते हैं। हमारे देश में अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता है, हर व्यक्ति वो दक्षिणपंथी साम्राज्यिक सांप्रदायिक उन्माद को फैलाने वाला हो, उसको भी अपनी बात कहने का अधिकार है जब तक वो कानून तोड़ नहीं रहा है। मगर इस बार ये दोनों टिप्पणियाँ ऐसी थीं जिनके बारे में कहा जा सकता है कि वो निश्चित रूप से संवैधानिक प्रावधानों की धज्जियाँ उड़ाने वाली थी। और इस बार बात को घर के भीतर की बात कहकर उस पर लीपापोती नहीं की जा सकी, क्योंकि कतर नाम के एक छोटे से देश ने, जो महत्वपूर्ण देश है, तत्काल अपनी आपत्ति दर्ज कराई, भारतीय राजदूत को बुलाया और उनके हाथ में न केवल अपना विरोध पत्र थमा दिया, बल्कि ये भी कहा कि वो चाहते हैं कि भारतीय विदेश मंत्रालय तत्काल इस मामले पर माफ़ी मांगे और अपराधियों को दंडित करे। अब अपराधियों को जहां तक दंडित करने की बात थी, पार्टी ने अपने एक प्रवक्ता को निष्कासित कर दिया दल से और दूसरी को निलंबित कर दिया और कहा कि उन, उनको उन्होंने अपनी मर्जी से ऐसा कहा था, उनकी टिप्पणियों से पार्टी का कोई लेना देना नहीं है। सरकार ने भी अपने हाथ झाड़ लिए और कहा कि देखिए ये तो भाजपा का उसके प्रवक्ताओं का मामला है, सरकार इससे बिल्कुल सहमत नहीं है। मगर चूंकि आपत्ति दर्ज कराने वाले महत्वपूर्ण अमीर ताकतवर अरब देश थे, भारत सरकार को कुछ न कुछ समझौते समर्पण की मुद्रा अख्तियार करनी ही पड़ी। आ, विदेश मंत्रालय ने माफ़ी सीधे सीधे तो नहीं मांगी, मगर जो सफाई दी वो सफाई देने के लिए भारतीय विदेश मंत्रालय को जब मजबूर होना पड़ा तो लोगों को लगा कि उसने घुटने टेक दिए हैं। पहली बार भारत की इतनी मानहानि छोटे छोटे देशों में हुई है। अब कतर एक छोटा देश ज़रूर है और एक भारतीय सत्तारूढ़ पार्टी के समर्थक ने यह भी कहा कि कतर की औकात क्या है, वो तो अनेक भारतीय नगरपालिकाओं से छोटे आकार का है, उसकी आबादी 28-30 लाख से कम है। मगर वो जो सज्जन ये टिप्पणी कर रहे थे वो ये भूल गए कि भारत की कोई भी नगर पालिका ऐसी नहीं है, बल्कि नगर पालिका तो छोड़िए, पूरे भारत की क्षमता ऐसी नहीं है, संपदा ऐसी नहीं है जो बराबरी कर सके कुवैत की प्राकृतिक गैस संपदा की। प्राकृतिक गैस का सबसे बड़ा भंडार इस ग्रह पर कुवैत के पास ही है। तो कुवैत की आबादी या कुवैत के आकार पर टिप्पणी करने से पहले उसकी समृद्धि और आजकल खासकर रूस और यूक्रेन के युद्ध के बाद जो विश्व की ऊर्जा सुरक्षा है उसके संदर्भ में जो कतर का महत्व है उसको अनदेखा करना मेरे ख्याल में बेहद नादानी है। इसी तरह की बात यह है कि कुवैत की कुल आबादी तो 28-30 लाख है, उससे 4 गुना भारतीय वहाँ काम करते हैं। मगर ये 4 गुना भारतीय जो वहाँ काम करते हैं वो वहाँ की मूल आबादी से, वो कतर पर कोई एहसान नहीं कर रहे हैं, वो अपने सुनहरे भविष्य की तलाश में वहाँ गए हैं, वहाँ से विदेशी मुद्रा का को भेजते हैं, स्वदेश घर भेजते हैं, अपने भविष्य को तराशते संवारते हैं। कुवैत की ऐसी कोई मजबूरी नहीं है कि वो इनको अपने देश में रखे, वो चाहे तो उनके बदले में वैकल्पिक रूप से पाकिस्तानी श्रमिकों, कारीगरों, इंजीनियरों, डॉक्टरों, मास्टरों, प्रबंधकों या बांग्लादेशियों को नियुक्त कर सकता है। गैर मुस्लिम देशों से भी उनका आयात हो सकता है, वो फिलीपींस से पहुंच सकते हैं। तो जब भारतीय बात करते हैं कि हमें तत्काल कतर के उत्पादों का बहिष्कार करना चाहिए क्योंकि कतर में भारतीय उत्पादों का बहिष्कार मॉल्स पे किया जा रहा है, तो हम ये भूल जाते हैं कि कतार की छोटी सी आबादी न तो अपनी खाद्य सुरक्षा के लिए न किसी उपभोग सामग्री के लिए भारत पर निर्भर है। उनके पास इतने बड़े पैमाने पर विदेशी मुद्रा का भंडार है कि दुनिया के समृद्ध, खुशहाल, औद्योगिकृत देश पश्चिमी यूरोप के और अमेरिका, उनके लिए सब कुछ वो हाजिर करने को तैयार हैं जिसकी ख्वाहिश वो कर सकते हैं। एक लगभग मतिमंद भारतीय ने यह भी कहा कि हमें कतर विमान सेवा का बहिष्कार कर देना चाहिए, जबकि आप देखें तो जो उनकी वरीयता की सूची है उसमें भारत का कोई भी हवाई अड्डा 15-16 से पहले उसका नाम तक देखने को नहीं मिलता है। अब ये बात सिर्फ कतर की नहीं थी, जब इस संकट का ने थोड़ा गंभीर विकराल रूप धारण करना शुरू किया तो इसी तरह की आपत्तियां तत्काल अन्यत्र भी दर्ज कराई जाने लगी। अबू धाबी में दर्ज कराई गई, सऊदी अरब में दर्ज कराई गई, ओमान में दर्ज कराई गई और धीरे धीरे पाकिस्तान, बांग्लादेश, ईरान, तुर्की के अलावा मलेशिया, इंडोनेशिया तक इस आक्रोश की लहर पहुंचने लगी। जो इस्लामी देशों का संगठन है उसने भी अपनी आपत्ति दर्ज कराई।
इस बार ये कहना बड़ा कठिन हो गया कि हमारा आंतरिक मामला है, इसमें किसी को बाहर से दखलंदाजी नहीं करनी चाहिए, क्योंकि ये न केवल सिर्फ अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का मामला था, मानवाधिकारों का मामला था, संविधान भारत के नागरिकों के संवैधानिक बुनियादी अधिकारों का मामला था, बल्कि भीड़ों के छत्ते में हाथ डालकर सर्वत्र इस्लामी देशों में भारत के प्रति द्वेष फैलाने के लिए एक मौका देने की तैयारी करने का मौका था। तो अब दो तीन बातें इसमें गंभीरता से सोचने की हैं कि आगामी चुनाव को देखते हुए कुछ राज्यों में या साल डेढ़ साल बाद जो राष्ट्रीय चुनाव होते हैं उनको देखते हुए जो ध्रुवीकरण का प्रयास सत्तारूढ़ पार्टी कर रही है, उसके कितने घातक परिणाम भारत की विदेश नीति पर और भारत के राष्ट्रीय हितों पर पड़ सकते हैं, उसके बारे में सोचने की ज़रूरी है। हमने भूमिका में कहा था कि हमारे लिए समझना परमावश्यक है कि आंतरिक नीतियाँ और विदेश नीति, राजनय आपस में कितने घनिष्ठ रूप से जुड़े रहते हैं, एक दूसरे को कैसे प्रभावित करते हैं। तो जब भारत पर यह दबाव बढ़ रहा है कि संयुक्त राष्ट्र भी उसकी आलोचना करे और एक एक तरफ इस्लाम इस्लाम द्वेष, इस्लामोफोबिया की बहस यूरोप में चल रही है और दूसरी ओर भारत जहां दुनिया की तीसरी चौथी सबसे बड़ी संख्या में मुसलमानों का घनत्व है, वहाँ इस प्रकार की भड़काऊ हेट स्पीच, सांप्रदायिक हिंसा को भड़काने वाले भाषण दिए जा रहे हैं, जो न जिनका प्रभाव न केवल स्वदेश में पड़ता है बल्कि विदेश में पड़ोस के बाहर दूर दराज देशों तक पड़ सकता है। उसके बारे में चौकन्ना रहने की ज़रूरत है। इसको आसानी से नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता, क्योंकि अलकायदा नामक संगठन ने ये धमकी दे दी है कि इस तरह की टिप्पणियों का बदला लेने के लिए, भारत को सबक सिखाने के लिए वो भारत पर आत्मघातक हमले कर सकते हैं बड़े शहरों में, मुंबई में, दिल्ली में, बेंगलोर में, चेन्नई में। तो इसके प्रति सतर्क रहने की ज़रूरत है। मगर इस तरह के आत्मघाती खतरों के प्रति सतर्क रहना अपने आप में काफ़ी नहीं है। हम इस बात को अनदेखा नहीं कर सकते हैं कि पिछले आठ वर्षों में भारत के प्रधानमंत्री मोदी ने बड़ी मेहनत से भारत के संबंध बहुत आत्मीय ऊष्मा से भरे और निकट बनाए हैं, सामरिक मामलों में, आर्थिक मामलों में, सांस्कृतिक मामलों में, सऊदी अरब से और खाड़ी देशों में, अबू धाबी जैसे देशों से। इन दोनों ही देशों ने अपने सर्वोच्च नागरिक सम्मान से भारतीय प्रधानमंत्री को नवाजा है। ये सारी किए कराए पर पानी फेरने की स्थिति है यदि सरकार इन गैर जिम्मेदार प्रवक्ताओं पर अंकुश नहीं लगाती। न केवल अंकुश लगाना, कुछ समय के लिए उन्हें निलंबित करना, कुछ समय के लिए पर्दे से पीछे हटा लेना काफ़ी नहीं होगा। सारे हमारे जो मित्र इस्लामी देश हैं उनको ये बात स्पष्ट होनी चाहिए कि कोई भी व्यक्ति जो इस तरह की हरकत करेगा उसे दंडित किया जाएगा। यहाँ विडंबना ये है कि दंडित करने के बदले इनमें से एक प्रवक्ता की सुरक्षा सरकारी खर्च पर बढ़ा दी गई है, ये सोच, सोचते हुए कि उनकी जान और माल को खतरा है। इससे भी असंतोषजनक बात जो हमारे मित्रों को लगी है वो ये है कि भारतीय प्रधानमंत्री इस बारे में मौन साधे रहे हैं। हमारे विदेश मंत्री मुखर हैं, मगर ज़्यादा से ज़्यादा उन्होंने पाकिस्तान को खरी खोटी सुनाई है और बड़े सामान्य शब्दों में ये कहा है कि जिन देशों में खुद इस्लाम द्वेष है, जो कट्टरपंथी इस्लामियों पर काबू पाने में असमर्थ रहे हैं, वो कैसे भारत की ओर उंगली उठाते हैं। मगर किसी भी बड़े देश, सऊदी अरब, कतर, खाड़ी देशों के प्रति कहने का साहस उनका नहीं पड़ा है। कुछ लोगों ने ये टिप्पणी भी की है कि क्यों ये सारे देश जो इस वक्त भारत की आलोचना कर रहे हैं चीन के मामले में चुप रहते हैं। जब चीन सिंकियांग प्रांत में उइगर मुसलमानों के वंशनाशक नीतियों का अनुसरण करता है, तब क्या हज़रत मोहम्मद पैगंबर की शान में कोई गुस्ताखी नहीं होती है? तब क्या इस्लाम द्वेष नहीं पैदा होता है? मगर ऐसा कहने वाले ये भूल जाते हैं कि अंतर्राष्ट्रीय राजनीति में सबसे अधिक महत्व शक्ति का है। चीन भारत की तुलना में कहीं अधिक ताकतवर देश है, सैनिक और आर्थिक। उसके पास वीटो है, वो सुरक्षा परिषद का स्थायी सदस्य है, और चीन से झगड़ना, चीन से बैर मोल लेना, खासकर जिस समय रूस और यूक्रेन युद्ध के बाद चीन, ईरान, रूस एक और होते दिख रहे हैं, इसका क्या प्रभाव तेल की राजनीति पर पड़ सकता है, इससे बेखबर ओपेक देश भी नहीं है, न सऊदी अरब है, न खाड़ी के देश हैं। तो कुल मिलाकर चीन से भारत की तुलना करने की कोई अकलमंदी हमें कम से कम नजर नहीं आती है। हम सिर्फ इस बात को दोहराना चाहेंगे कि भारत में लोगों को इस बात की समझ होनी चाहिए कि बहुत आसानी से आप अवसरवादी तरीके से सरकार का रिश्ता सत्तारूढ़ पार्टी से नहीं कर सकते हैं। पार्टी अपना पल्ला बहुत आसानी से नहीं झाड़ सकती है अपने आधिकारिक प्रवक्ताओं से, खासकर उन स्थितियों में जब इन गैर जिम्मेदार प्रवक्ताओं को दंडित नहीं किया जा रहा है, एक तरह से उनकी हिफाजत का बंदोबस्त किया जा रहा है। और कुल मिलाकर चुनावी राजनीति वोट बैंक को भुनाने के चक्कर में, जिस ध्रुवीकरण के चक्कर में सरकार फंसी हुई है, उसका बहुत बड़ा खामियाजा उसे भुगतना पड़ सकता है भारत के राष्ट्रीय हितों के संदर्भ में, जो सामरिक भी हैं, आर्थिक भी हैं, और ख़ासकर प्रधानमंत्री ने स्वयं बड़ी मेहनत से जिस तरह से एक ठोस बुनियाद तैयार की है भारत के रिश्तों की सऊदी अरब, खाड़ी देशों के साथ, जिन्होंने भारत के पक्षधरता करते हुए पाकिस्तान को कई बार नकारा है, ठुकराया है, हम उस पूरी उपलब्धि को पर पानी फेरने के लिए आमादा हुए नजर आते हैं। इस बारे में सतर्क रहने की ज़रूरत है। एक दूसरी घटना जिस पर सबका ध्यान टिका था वो ब्रिटेन में प्रधानमंत्री बोरिस जॉनसन के विरुद्ध अविश्वास प्रस्ताव था। इस अविश्वास प्रस्ताव को लाने वाले उनकी पार्टी के ही संसद सदस्य थे और जब 115 संसद सदस्य इस तरह का अविश्वास प्रस्ताव देते हैं तो फिर कोई चारा नहीं बचता है, इस पर मतदान होता ही होता है। कुछ लोगों को लगता था कि इस मतदान में यदि बोरिस जॉनसन हार गए तो उन्हें पदत्याग करना पड़ेगा, मगर जैसा कहा जाता है बोरिस जॉनसन वास्तव में मुकद्दर का सिकंदर हैं। वो बड़बोले हैं, वो नाटकीय हैं, वो करिश्माई व्यक्तित्व को भुनाने में लगे रहते हैं, उनकी अदाएँ किसी अभिनेता की जैसी होती हैं और कई बार वो धौंस, धमकी, झूठ के सहारे अपने को संकट से निकाल ले जाते हैं। इस बार भी वो जैसे भंवर में फंसे थे उससे वो निकलने में सफल हुए हैं। जब मतदान के नतीजे आए तो वो अविश्वास प्रस्ताव में जीत गए, अर्थात उन्होंने अविश्वास प्रस्ताव को खारिज कर दिया। अब चूंकि ब्रिटेन में जो वहाँ का संविधान है वो लिखित संविधान नहीं है, वहाँ परंपराओं के आधार पर सब कुछ होता है, तो अब परंपरा ये है कि अगले एक वर्ष तक उनकी पार्टी उनके विरुद्ध इस तरह का विश्वास प्रस्ताव नहीं रख पाएगी और वो लगभग निरापद अपने को समझ सकते हैं। मगर इस मतदान के जो आंकड़े सामने आए उससे ये पता चला कि उनके विरुद्ध उनकी पार्टी के ही एक सौ अड़तालीस उनपचास सांसद हैं। अब आप इस बात को ध्यान में रखें कि ब्रिटेन के हाउस ऑफ कॉमन्स की कुल संख्या, सदस्य संख्या 600 के आसपास है और अगर अपनी ही पार्टी के लगभग 150 संसद सदस्य उनके विरुद्ध हैं तो उनकी, उनका जो बहुमत है वो संसद में बहुत ही नाजुक तरीके से जोखिमग्रस्त है। तो इसका एक परिणाम जो होने वाला है वो ये है कि आने वाले महीनों में जो कुछ भी प्रस्ताव नीतियों के बारे में बोरिस जॉनसन संसद के नाम सामने लाएंगे, उनके पारित होने की संभावना बहुत कम है। इनमें दो चीज़ें ऐसी हैं जो बहुत महत्वपूर्ण हैं। एक तो जो आयरलैंड के संबंध में उनकी नीतियां थी वो बड़ी सख्त तेवर अपना रहे थे और उनका कहना था कि हार्ड ब्रेक्सिट का मैं समर्थक रहा हुआ हूँ, आयरिश बैकस्टॉप को लेकर जो बहस चल रही है उस पर मैं अंकुश लगा दूंगा, और आयरलैंड में जो हाल में सेन फिन पुरानी क्रांतिकारी आतंकवादी जिसे कहते हैं वो पार्टी सत्ता का हिस्सा बनी है, तो उसके साथ इनका 36 का आंकड़ा था। मगर अब ऐसा नहीं लगता कि वो मनमानी इस विषय में कर पाएंगे। और न केवल इतना, स्कॉटलैंड में भी जो साझा सरकार बनी है उसमें जो लोग ब्रिटेन से अलग होना चाहते हैं वो मुखर होने लगे हैं और भले ही दूसरे जनमत की संभावना निकट भविष्य में नहीं है, मगर एक आक्रोश, एक असंतोष का भाव जो स्कॉटलैंड में है वो भी बढ़ेगा। तो जो लोग कहते रहे हैं कि वेल्स, स्कॉटलैंड और आयरलैंड धीरे धीरे अलग होना चाहेंगे, बल्कि इसका एक और उदाहरण है जो आइल ऑफ मैन जैसे कर चोरी के स्थान है जिनको जिनकी स्थिति बड़ी विचित्र है कि वो ब्रिटेन का हिस्सा है भी नहीं और ब्रिटेन की प्रभुता भी उनके ऊपर है, उनको लेकर भी जो बहस हाल के दिनों में सामने आई है, उस सबको देखते हुए ये लगता है कि ये चुनौतियां आने वाले दिनों में और विकट होंगी। असफलता की सूची बोरिस जॉनसन की बहुत लंबी है। जिस तरह उन्होंने कोविड का मुकाबला किया, जिस तरह से उन्होंने भ्रष्टाचार किया पार्टी गेट में, आगे बढ़ने के पहले पार्टी गेट का चर्चा करने, जिस समय प्रधानमंत्री ब्रिटेन के नागरिकों को ये सलाह दे रहे थे वो घर के भीतर बैठे रहें, बाहर न निकलें, घर से काम करें, अपने जो रिश्तेदार अस्पतालों में उनसे मिलने तक न जाएं। कई ऐसे नागरिक थे जिनके रिश्ते आत्मीय रिश्तेदारों की मौत कोविड के दौरान हो गई, वो उनके अंतिम दर्शन न कर सके, वो उनके अंत्येष्टि में भाग न ले सके, उनके दफनाए जाते समय। उस समय जो ये शासक वर्ग था, बोरिस जॉनसन, उनकी पत्नी, उनके मंत्रिमंडल के सदस्य, उनके दोस्त, वो जश्न मना रहे थे नंबर 10 डाउनिंग स्ट्रीट में कि अपनी बोतल लेकर आ जाओ और सवेरे 4 बजे तक दारू पीते रहो, नाचो गाओ। ये सारे कांड जब सामने आए तो पहले तो उन्होंने उनको सिरे से नकारने की कोशिश की कि मुझे नहीं पता था कि ये चीज़ें नहीं की जानी चाहिए थी, ये नियम विरुद्ध थी। मगर जब पकड़ में आ गए और उनके खिलाफ एक जांच बैठा दी गई सु, सुजान ग्रे की, जो एक वरिष्ठ सिविल सर्वेंट थी, तो बीच में फिर बाधा डाली गई कि मेट्रोपॉलिटन पुलिस ने एक जांच शुरू कर दी, जब तक वो जांच पूरी नहीं होगी तब तक पहली जांच की रपट सामने नहीं आएगी। मगर अब दोनों जांचों की रपट सामने आ चुकी है। ये बात निर्विवाद रूप से प्रमाणित हो चुकी है कि जो नियम दूसरों के ऊपर लागू किए जा रहे थे उनको ब्रिटेन के प्रधानमंत्री नियमित रूप से तोड़ रहे थे और वो उनके ऐशो आराम में, तुनक मिजाजी में कोई अंतर कभी भी नहीं पड़ा था, कोविड कितना ही भयानक भयानक विकराल रूप से क्यों न चल रहा हो। इसके अलावा राष्ट्रीय स्वास्थ्य सेवा हो, शिक्षा व्यवस्था हो, रोजगार हो, नस्ली जातीय संबंध हो, ये सारे इनमें बिगाड़ ही उनके कार्यकाल में देखने को आया है। और अर्थव्यवस्था ब्रेक्सिट से बाहर निकलने के बाद चिंताजनक होती गई है। कई बार जो बोरिस जॉनसन पर यह आरोप लगाए गए हैं कि वो सच के साथ कंजूसी बरतते हैं, उन्होंने साम्राज्ञी एलिजाबेथ को गलत सलाह दी है, उन्होंने गुमराह करने की कोशिश संसद को की है, ये सारी बातें सीधे शब्दों में कही जाए तो उन्हें झूठा और बेईमान साबित करने को काफ़ी हैं। और जो कुछ भी वो कहते हैं उसमें सच का अंश बहुत कम होता है। मगर सोचने की बात यह है, ये सब बातें तो ब्रिटेन के मतदाता, कंजर्वेटिव पार्टी के सांसदों और बोरिस जॉनसन के बीच की बातें हैं, इससे हमारा लेना देना क्या है। मगर जो हमने कहा कि किसी भी देश की आंतरिक नीति का सीधा प्रभाव उसकी विदेश नीति और राजनय पर पड़ता है, उसके अंतर्राष्ट्रीय संबंधों को प्रभावित करता है, उसके संदर्भ में हमें देखना होगा इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। निश्चित रूप से बोरिस जॉनसन की जो इच्छा थी कि वो अमेरिका के साथ एक खास रिश्तेदारी साध सकेंगे, वो अब खटाई में पड़ गई है। यूरोपीय समुदाय से बाहर निकलने के बाद जो उनका दम्भ था कि इसका नुकसान यूरोपीय समुदाय को ज़्यादा होगा, ब्रिटेन को कम होगा, उसके बारे में दोबारा सोचने को वो विवश होंगे। ब्रिटेन की अर्थव्यवस्था निरंतर मंदी की चपेट में, महंगाई की चपेट में रहेगी। और जो भारतीय ये सोच रहे थे कि संकटग्रस्त बोरिस जॉनसन एक अच्छा मौका दे रहे हैं भारत को ब्रिटेन के साथ अपने संबंधों को घनिष्ठ बनाने का, सुधारने का, दो तीन बातों पर, पर टिप्पणी करना ज़रूरी है कि ब्रिटेन की तकनीकी क्षमता निश्चित रूप से अव्वल दर्जे की है, मगर वो तकनीकी क्षमता कितनी देर तक बरकरार रह सकती है जब तक आपकी अर्थव्यवस्था का स्वास्थ्य इतना संकटग्रस्त न हो। जो ऊर्जा सुरक्षा है, जो खाद्य सुरक्षा है, उसकी चपेट में देर सवेर ब्रिटेन को आना ही आना है यूरोपीय समुदाय से बाहर निकलने के बाद। और जो प्रयास पिछले कुछ महीनों में बोरिस जॉनसन का रहा है कि वो आंतरिक संकट से ध्यान बटाने के लिए अंतर्राष्ट्रीय मंच पर सक्रिय हों, कभी कीव पहुंचें, कभी रूस की आलोचना करें और कभी दुनिया में ये दिखाएं कि वो भी एक केंद्र है राजनय का, ये सारी बातें आज निरर्थक साबित हो गई हैं। तो भारत में जो लोग ये सुझा रहे थे उनको इस पुनर्विचार की ज़रूरत पड़ेगी कि क्या ब्रिटेन को हम अपने राजनय में प्राथमिकता दे सकते हैं। ये एक संयोग है कि भारत अंग्रेजी का प्रयोग करता है, हमारी संसदीय प्रणाली और हमारी न्यायपालिका उसी मॉडल पे है जो जो ब्रिटेन की है, मगर इस सबको देखते हुए भी क्या कोई हमारे हितों का सन्निपात आज है या हमारे हितों का सन्निपात दुनिया के उन देशों के साथ है जो ब्रिटेन से इतर हैं? तो ये बात हमें गंभीरता से सोचनी होगी। एक बेहद दुखद घटना अमेरिका में ह्यूस्टन में घटी हाल के दिनों में। एक स्कूल में एक बंदूकधारी नौजवान ने अंधाधुंध गोलियां चलाई, 19 छोटे-छोटे निरपराध बच्चे मारे गए और उनके दो अध्यापक, बड़ी संख्या में लोग घायल भी हुए। ये पिछले वर्षों में इस तरह की सबसे रक्त रंजित गोलाबारी थी। मगर यदि आप आंकड़े देखें तो पिछले 5-6 वर्षों में 4-5 हज़ार व्यक्ति निर्दोष नागरिक अमेरिका में, स्कूली बच्चे, चर्च में प्रार्थना करने वाले लोग, मलिन बस्तियों में रहने वाले अश्वेत जो दुकानों में खरी-, कुछ खरीदारी के लिए आए थे, इस तरह के अपराधों का शिकार हुए हैं। घरों में जिसे डोमेस्टिक वायलेंस कहा जाता है, दाम्पत्य जीवन में जो कठिनाइयाँ आती हैं उनको लेकर भी जितनी आसानी से अमेरिकी बंदूकों का इस्तेमाल करते हैं वो बेहद चिंताजनक है। बरसों से इस बारे में ये मांग उठाई जाती रही है कि इस तरह से बिना लाइसेंस के बंदूकों को खरीदने की जो प्रचलन है अमेरिका में, उस पर रोक लगाई जानी चाहिए। दुर्भाग्य यह है कि अमेरिका में एक बहुत सशक्त लॉबी है जिसे नेशनल राइफल एसोसिएशन कहते हैं, जिसका मानना है कि अमेरिकनों का जन्मसिद्ध बुनियादी अधिकार है अठारह वर्ष की उम्र के बाद आत्मरक्षा के लिए हथियार धारण करना। ये परंपरा शुरू हुई थी अमेरिकी क्रांति के दौरान। ये उस युग की विरासत है जब अमेरिकी बंदूक लेकर नरसंहार वंशनाशक कर रहे थे रेड इंडियंस का, यहाँ के मूल आदिवासियों का। जो परिवेश था, भौगोलिक परिवेश, वो बड़ा जंगली था, जंगली जानवर थे, बीहड़ थे। तो जब अमेरिका का निर्माण हो रहा था, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका का, तब शायद इस तरह के हथियार धारण करने की अनिवार्यता रही हो आत्मरक्षा के लिए। किंतु आज निश्चित रूप से ये एक पौराणिक अधिकार है जिसका बरकरार रखना ज़रूरी नहीं है। कुल लुबो-लुबाब ये है कि जो नेशनल राइफल एसोसिएशन है वो प्रतिनिधित्व करती है उन उत्पादकों का जो बड़े पैमाने पर बंदूकों का, पिस्तौलों का निर्माण करते हैं, निर्यात करते हैं और इनकी बहुत बड़ी खपत स्वयं अमेरिका में होती है। तो उसके आर्थिक हित जुड़े हुए हैं इसके साथ। अब जो जो कुतर्क है जिनके आधार पर इस बुनियादी अधिकार का समर्थन किया जाता है, उसकी सबसे अच्छी मिसाल ट्रंप स्वयं है। उनका कहना है कि आत्मरक्षा के लिए हर अमेरिकी के पास इस तरह का हथियार, बंदूक, पिस्तौल होनी चाहिए। मगर बंदूक पिस्तौल का अर्थ क्या वो असॉल्ट राइफल, कार्बाइन, AK-47 सरीखे हथियार हैं जिनका प्रयोग किया जाता है इस तरह की गोलाबारी में?
और क्या 18 साल की उम्र पर होते ही हर व्यक्ति अपने पास एक इस तरह के हथियारों का जखीरा जुटा सकता है? जिस लड़के ने इस घटना को अंजाम दिया, जिस नौजवान ने, उसका 18वां जन्मदिन हाल ही में संपन्न हुआ था और उसने दो ऐसी परिष्कृत बंदूकें उसके 2-3 दिन के भीतर खरीदी थी। और इसके अलावा ट्रंप ने यह भी सुझाव दिया कि यदि लोगों को बचना है तो उस बंदूकें लोगों की हत्या नहीं करती, लोगों की हत्या लोग करते हैं। अर्थात बंदूकों से यदि आप अपने को बचाना चाहते हैं तो आपके पास भी बंदूकें होनी चाहिए, आपके पास भी हमलावर को रोकने के लिए बंदूक होनी चाहिए। और उनका जो दूसरा नुस्खा था वो तो और भी हास्यास्पद था कि अस्पताल हों, गिरजाघर हों या स्कूल हों, उनकी बख्तरबंद, उनकी हिफाजत के लिए आ, उनकी सुरक्षा की का प्रबंध होना चाहिए। मोटी ईंटों की दीवार होनी चाहिए, कटीले तार होने चाहिए। यानी आप स्कूलों, अस्पतालों और चर्चों को किलों में या जेलों में तब्दील करना चाहते हैं। एक प्रवेश द्वार होना चाहिए, एक निकास द्वार होना चाहिए, हर आने जाने वाले व्यक्ति की जामा तलाशी ली जानी चाहिए। मगर यदि घर के भीतर ही कोई इस तरह का भेदिया हो, छात्रों में ही कोई इस तरह का हो, छोटी छोटी चीज़ों में गुस्सा लोगों को आने लगता हो, हथियारों का प्रयोग होता हो, यदि एक पल के लिए आप राष्ट्रपति ट्रंप के, पूर्व राष्ट्रपति ट्रंप के स्तर को स्वीकार भी कर लें कि बंदूकें लोगों को नहीं मारती, मारने वाले स्वयं मनुष्य होते हैं, तो कौन वो मनुष्य होते हैं जो इस तरह का बर्बर नरसंहार करते हैं? क्या उनका दिमाग खराब होता है? और यदि दिमाग खराब होता है तो दिमाग खराब होना या क्षणिक रूप से अपना मानसिक संतुलन खो बैठना किस कारण होता है? इसकी जिम्मेदारी किसकी है? तो क्या यदि नौजवान अमेरिकी इस तरह के अपराधों को अंजाम देते हैं तो क्या वो सब विभाजित तलाकशुदा परिवारों की संतानें हैं, टूटे परिवारों की, या वो नशाखोर हैं, या बचपन से ही उनके ऊपर जो प्रभाव है चतुर्दिक हिंसा का, उन्हें लगता है कि चारों तरफ हिंसा होती है और हिंसा के सहारे ही वो अपनी कुछ शोहरत कमा सकते हैं, वरना वो अनाम रह जाएंगे। तो चाहे वो श्रृंखलाबद्ध हत्यारे हों या चाहे वो बंदूकों से गोलाबारी करने वाले हों, मगर हमें लगता है कि इस तरह से इसको, समस्या को नज़रअंदाज करना, उसे दूसरी दिशा में मोड़ना बेहद घातक है। हमारी चिंता का विषय अंतर्राष्ट्रीय संबंध है। हमारा मानना है कि अमेरिका में जो कुछ ये गन लॉबी के कारण हो रहा है, नेशनल राइफल एसोसिएशन के कारण, उसका संयोग या सन्निपात, बेहद जहरीला संयोग और सन्निपात कुछ और ऐसे तत्वों के साथ है जिनमें श्वेत श्रेष्ठता का दावा करने वाले लोग हैं, जिसमें ईसाई मिशनरी हैं और इन जो दूसरे धर्मों के प्रति असहिष्णु हैं, और इस तरह की जो जिसे क्रिश्चियन इवेंजलिज्म कहते हैं और वाइट सुप्रीमेसी कहते हैं, और ये गन लॉबी है, ये तीनों मिलकर जब काम करते हैं तो अमेरिकी राजनेता अपना जिगरा नहीं दिखा पाते हैं, दिलेरी नहीं दिखा पाते हैं उन पर अंकुश लगाने की। उन्हें लगता है कि आगामी चुनावों पर इनके समर्थक मतदाता उनका साथ छोड़ देंगे। और ट्रंप के शासनकाल से बात बिल्कुल स्पष्ट हो चुकी है कि अमेरिका लगभग आधा आधा बटा हुआ है प्रगतिशील, उदारवादी, समन्वयात्मक लोगों में और इन लोगों में जो असहिष्णु हैं, कट्टरपंथी ईसाई हैं, बंदूक धारण करने को अपना जन्मसिद्ध अधिकार समझते हैं और अश्वेतों को अपने से कमतर समझते हैं। यदि इनको आप देख लें तो इसके कई उदाहरण हमको देखने को मिले थे जब ट्रंप के चुनाव के वक्त के बाद हमला किया गया था कैपिटल हिल पर उनके समर्थकों के द्वारा। आज तक वो मुकदमे चल रहे हैं, आज तक कानून अपनी कार्रवाई कर रहा है, मगर विभाजित अमेरिकी मानस आज भी उजागर है। मगर ये समस्या सिर्फ अमेरिका की नहीं है। अमेरिका से ही इन छोटी बंदूकों का, पिस्तौलों का, राइफलों का निर्यात या इनकी तस्करी मैक्सिको में होती है, ब्राज़ील में होती है, और वहाँ के जो आपराधिक संगठित आपराधिक गिरोह हैं वो इनका प्रयोग करते हैं। जो सड़कों पर गैंग वॉर होती है वो इससे चलती है, और बड़े पैमाने पर वहाँ की राजनीतिक अस्थिरता और वहाँ की हिंसा इसके साथ जुड़ी हुई है। मगर इससे भी अधिक महत्वपूर्ण चीज़ ये है कि क्या ये पुनर्विचार का विषय नहीं है कि कौन से ऐसे संवैधानिक बुनियादी अधिकार होते हैं जिनको प्रतिबंधित नहीं किया जा सकता है, क्योंकि आज के समाज में और आज इस विकराल समस्या को देखते हुए उन पर नियंत्रण करना बेहद ज़रूरी है। और ये जो गठजोड़ है दक्षिणपंथी प्रतिक्रियावादी ताकतों का, जो नस्लवादी हैं, जो कट्टरपंथी ईसाइयत का समर्थन करते हैं और जो बंदूकधारी हैं, इनको जब तक अलग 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 नहीं किया जाएगा तब तक क्या इन पर कोई नियंत्रण पाया जा सकेगा। जब बाइडन का चुनाव हुआ था तो उन्होंने भरोसा दिलाया था कि वो इन पर अंकुश लगाने की कोशिश करेंगे, मगर अब साल सवा साल हो गया है, मगर वो भी कोई प्रगति दर्ज नहीं करा पाए हैं उसको नियंत्रित कराने में। अमेरिका की न्यायपालिका बड़ी आसानी से कार्यपालिका के फैसलों को खारिज कर सकती है संविधान की दुहाई देते हुए, मगर ये समस्या सिर्फ सिर्फ अमेरिका की नहीं है। ये बुनियादी अधिकारों वाला जो प्रश्न है कि कौन से ऐसे बुनियादी अधिकार हैं जो जनतांत्रिक हैं, समता पोषक हैं, न्याय संगत हैं, जिनकी रक्षा होनी चाहिए, और कौन से ऐसे ऐतिहासिक विरासत के हैं, का अंग हैं जिनकी आज कोई उपयोगिता नहीं, इसके बारे में सोचना बहुत ज़रूरी है। मगर हमें लगता नहीं कि जब तक अमेरिका में जो ये न्यस्त स्वार्थ हैं, जो हथियारबंद बंदूकधारियों के हैं, नस्लवादी द्वेषियों के हैं और अमीरों और गरीबों के जो बीच की खाई है, कौन इनको अंजाम देता है, कौन इनका शिकार बनता है, इस सब का विश्लेषण सिर्फ समाजशास्त्रीय दृष्टि से करना जरूरी नहीं है। भले ही अन्यत्र बंदूकें इतनी आसानी से सुलभ न हो, मगर जब एक संपन्न जनतांत्रिक खुशहाल देश में इस तरह के अपराधों की संख्या बढ़ती है तो एक बहाना मिल जाता है विकासशील देशों में लोगों को ये कहने का, जब वहाँ सभी अपराध होते हैं तो हम यहाँ नाजायज़ हथियारों के प्रयोग पर रोक कैसे लगा सकते हैं। ये तो एक वैश्विक समस्या है। तो अमेरिका की जिम्मेदारी है कि वो अपनी समस्या को एक वैश्विक समस्या का रूप न बनने दे।
इस बीच जो एक घटना बहुत संतोषप्रद कही जा सकती है, वो भारत द्वारा एक राजनयिक संवाद को शुरू करने की पेशकश अफगानिस्तान में है। विदेश मंत्रालय के एक संयुक्त सचिव ने काबुल का दौरा किया और कई लोगों को लगा कि क्या ये पिछले दरवाजे से जाकर तालिबान सरकार को मान्यता देने का प्रयास तो नहीं है। इसका खंडन तत्काल भारतीय विदेश मंत्रालय ने किया और उन्होंने कहा कि हमारा उद्देश्य तो सिर्फ इतना भर था कि जो मानवीय सहायता हम पहुंचाना चाहते हैं अफगानिस्तान को, उसके रास्ते में बाधाएं ना आए, वो अनवरत हम वहां पहुंचा सकें और एक मानवीय अभूतपूर्व मानवीय त्रासदी को घटने से रोका जा सके। एक रोचक बात यह है कि इस समय जो वहाँ उप विदेश मंत्री हैं वो भारत की रक्षा अकादमी में प्रशिक्षित सैनिक अफसर रहे हैं और उनके बारे में माना जाता है कि उनको अधिक अच्छी समझ है कि भारत सरकार क्या चाहती है और क्या अपेक्षाएं उसकी अफगानिस्तान से हो सकती हैं। बहुत सारी दुनिया के ऐसे देश हैं जिन्होंने अफगानिस्तान को मान्यता नहीं दी है, मगर उनके दूतावास वहाँ काम कर रहे हैं। तो देर सवेर भारत को भी अपना दूतावास वहाँ खोलना पड़ेगा, उसका स्तर पहले जैसा करना पड़ेगा। ये जोखिम का काम होगा भारतीय राजनयिकों के लिए, क्योंकि पिछली बार उनको सुरक्षा कवच उनको प्राप्त था अमेरिकी सेना का, वो आज सुलभ नहीं होगा। मगर हम ये भी ना भूलें कि भारत के राजनयिकों ने शहादत भी दी है काबुल के अपनी दूतावास में, और उनकी रक्षा का भार भारतीय सिपाहियों के पास था, आईटीबीपी के सिपाहियों के पास था, वो अमेरिकी उनकी रक्षा कवच रक्षा कवच उनको एम्बेसी में नहीं दे रहे थे। जो महत्वपूर्ण बात है वो सोचने लायक ये है कि यदि भारत इस मौके का लाभ नहीं उठाता है, वहाँ दोबारा अपना प्रवेश करने का द्वार नहीं खोलता है, तो इसका लाभ सीधे सीधे पाकिस्तान को होगा और उन देशों को होगा जो भारत के बैरी देश समझे जा सकते हैं, जो सरहद पर नज़र बनाए रखता है, काकदृष्टि चीन या तुर्की या ईरान जो पास आता जा आता गया है चीन के बहुत सारे कारणों से। तो भारत के लिए यहाँ रहना परम आवश्यक है। एक भूल से बचने की ज़रूरत है कि अक्सर ये बात कही जाती है कि भारत और अफगानिस्तान के संबंध पारंपरिक संबंध सदियों पुराने हैं, हज़ारों साल पुराने हैं, सांस्कृतिक संबंध, उनको देखते हुए हमें अपनी मौजूदगी वहाँ दर्ज करानी चाहिए। मगर जिन हज़ारों साल पुराने सांस्कृतिक संबंधों की हम बात करते हैं, उनका ध्वंस इस तालिबान सरकार ने ही किया था जब वो तालिबान थे पहले दौर में, जब बामियान बुद्धाओं को तोप के गोलों से उड़ा दिया गया था, क्योंकि उन्हें बुत परस्ती का एक निशान माना जाता था। तो ये कल्पना करना कठिन है कि सदियों पुराने वो सांस्कृतिक संबंध जो रेशम राजमार्ग के दौरान चले थे, जब बौद्ध धर्म के प्रसार के दौरान चले थे, जब कुछ हिंदू शासकों का शासन अफगानिस्तान में एक बार हुआ था, ये सारी बातें आज बेमानी है। आज के संदर्भ में अफगानिस्तान के साथ हमारे संबंध तभी सार्थक हो सकते हैं जब हम उनकी ज़रूरतों को समझें और अफगान लोगों को इस बात का एहसास हो कि युद्ध के बाद जो ध्वस्त देश है उसके पुनर्निर्माण में यदि कोई देश मदद कर सकता है तो वो भारत ही है। वो इसलिए कि न तो उसकी दृष्टि चीन की तरह उसके अफगानिस्तान के प्राकृतिक संसाधनों पर है, और भारत ने अतीत में भी बांध बनाने से लेके सड़कें बनाने से लेके रेडियो स्टेशन, स्कूल, अस्पताल बनाने तक बड़े पैमाने पर मदद अफगानिस्तान की की है।
अमेरिकन, अमेरिका ने अरबों डॉलर खर्च किए, मगर वो युद्ध के ध्वंस के बाद पुनर्निर्माण के लिए नहीं किए या अफगानिस्तान के विकास के लिए नहीं किए। वो सारे अरबों डॉलर अमेरिकी सैनिकों की विलासितापूर्ण जीवन शैली को बरकरार रखने के लिए या उस जो कठपुतली सरकार काबुल में थी उसकी रक्षा के ऊपर ही खर्च होते रहे 20 वर्षों में। तो अफगानिस्तान में जो निर्माण का काम, विकास का काम था, उसमें हिंदुस्तान की भागीदारी रही है। और चूंकि बड़े कई अफगानों का पिछले साल डेढ़ सौ साल में नाता आना जाना आबाद रहा है पाकिस्तान उत्तर पश्चिमी सीमांत से लेकर भारत में, तो उस उसको देखते हुए अफगानों के लिए भारत शिक्षा का स्तर अच्छा है, चिकित्सा के लिए अफगान यहाँ आते रहते हैं, कुछ लोग पनाह लेने भी आते रहते हैं, सब आतंकवादी यहाँ नहीं आते हैं। भारत सरकार को इस बात का भी एहसास होने लगा है कि शायद एक तरह की फूट अब तालिबान के बीच और उसके साथ जुड़े अलकायदा तत्वों के साथ है, जो उन्होंने लड़ाई में तो अमेरिका के खिलाफ साथ हिस्सा दिया, मगर अब उनके लक्ष्य अलग-अलग हैं। इन्हीं के कारण इन आईएसआईएस अलकायदा से जुड़े जो खुरासान प्रांत के इस्लामिक सल्तनत अपने को कहते हैं, उनका टकराव पूर्वी सीमा पर पाकिस्तानी सीमा सुरक्षा कर्मियों के साथ होता रहा है। तो भारत को शायद इस बात का भी एहसास होता है कि कम से कम यदि काबुल के तालिबान को वो अपने पक्ष में कर ले तो निश्चित रूप से पक्ष में करने का अर्थ है कि अपने हितों की रक्षा के लिए अफगानिस्तान की ज़मीन का दुरुपयोग न होने दे, तो कम से कम एक तरह का आंशिक अंकुश उन लोगों पर लगेगा जो अफगानिस्तान में शरण लेकर भारत पर हमला करना चाहते हैं। मगर भारत को यह बात भी शायद अब समझ आने लगी है कि इसके लिए जिम्मेदारी सिर्फ तालिबान की नहीं है। इस तरह के हमले, प्रायोजित हमले पाकिस्तान IAS के द्वारा पिंडी रावलपिंडी पाकिस्तान में जो शरणार्थी अफगान आतंकवादी हैं उनको देखते हुए भारत पर करता रहा है। तो शायद एक संवाद शुरू करने की ज़रूरत पाकिस्तान के साथ है, तो एक संवाद शुरू करने की ज़रूरत अफगानिस्तान के साथ है। ये काम बहुत आसान होने वाला नहीं है, क्योंकि अफगान तालिबान जो आज हैं उनमें आज भी पाकिस्तान प्रायोजित हक्कानी धड़ा जो है वो मंत्रिमंडल का हिस्सा है, और आज भी जो बाहरी शक्तियां हैं वो अलग-अलग नेताओं को अपने अपने पक्ष में संचालित अनुशासित करने की कोशिश कर रही हैं। तो पाकिस्तान और तालिबान के रिश्ते आपस में खटास मिठास वाले साथ रहे हों, मगर ये कल्पना करना कठिन है कि पलक झपकते वो भारत के पक्षधर हो जाएंगे। और ये ये सोचना भी बड़ा कठिन है कि जिस कट्टरपंथी इस्लाम का, का, का अनुसरण तालिबान करते हैं उस उसको वो एकाएक छोड़ देंगे। और काबुल की जो सरकार आज है वो भले ही आज एक राष्ट्रीय इस्लामी सरकार है, मगर वो इस्लामी अमीरात है अफगानिस्तान की, मगर उस अमीरात में जो अफगानिस्तान का अतीत का इतिहास है उसमें छोटे छोटे जो सूबेदार प्रांतीय क्षत्रप हैं उनकी स्थिति अब तक वैसी की वैसी है। अफीम की तस्करी होती है, हथियारों का तस्करी का व्यापार होता है, देह व्यापार होता है, और इन सब बातों में कहीं ना कहीं अमेरिकी, रूसी, चीनी कहीं न कहीं किसी न किसी तरह लिप्त होते हैं। तो भारत के लिए यह काम बहुत आसान नहीं होगा, मगर भारत के सामने कोई दूसरा विकल्प भी नहीं है। हाँ, हमें हमें सामरिक गहराई की बात करना बंद कर देना चाहिए, हमको बात करना चाहिए पुनर्निर्माण की, विकास की, सहकार की, क्योंकि हम ये ध्यान दें कि बिना अफगानिस्तान में अपनी जगह बनाए हम मध्य एशिया तक नहीं पहुंच सकते हैं, ईरान तक पहुंचना हमारे लिए बहुत सहज नहीं होता है। तो अफगानिस्तान भले ही स्वयं एक भूमिबद्ध राज्य हो, मगर किसी न किसी प्रकार वहाँ हमारी मौजूदगी दर्ज होना बेहद ज़रूरी है, आर्थिक कारणों से, सामरिक कारणों से भी। मगर बार बार सामरिक संवेदनशीलता पर जोर देना शायद तालिबान को हमारे प्रति सशक्त कर सकता है, मगर पुनर्निर्माण में जितनी सहायता हम दे सकते हैं उदारता के साथ, वो हमारे पक्ष में देर सवेर काम आएगी। यूक्रेन में युद्ध के तीन महीने पूरे हो चुके हैं और कोई आसार नज़र नहीं आ रहे हैं कि निकट भविष्य में यहाँ युद्ध विराम होगा या शांति लौटेगी। ज़ेलेंस्की के माने तो उनका कहना है हम समर्पण कभी नहीं करेंगे, हम अपनी एक इंच भूमि जब तक पुनः आज़ाद नहीं करा लेते हैं एक एक इंच रूस के कब्जे से, तब तक हम चैन से नहीं बैठेंगे। इस बीच देश की तबाही लगभग पूरी हो चुकी है। अब तक जो लोग चर्चा कर रहे थे वो युद्ध अपराधों की थी, वो मानवाधिकारों के उल्लंघन की थी, वो इस बात की थी कि पुतिन किस तरह के कितने हथियारों का प्रयोग कर सकते हैं, क्या रासायनिक हथियारों का प्रयोग करेंगे। कभी वो धमकी देने लगते थे परमाणविक अस्त्रों के प्रयोग को भी असंभव नहीं समझा जाना चाहिए आदि। कई लोगों का मानना था कि उन्होंने एक लाल रेखा पार कर ली थी, इस संभावना को प्रकट करते हुए कि परमाणविक हथियारों का प्रयोग भी हो सकता है। वो बार बार ये धमकी चुनौती देते रहते हैं, यदि पश्चिम यूरोप या अमेरिका दूर मार करने वाले हथियार प्रक्षेपास्त्र यूक्रेन को देगा तो रूस चुप नहीं बैठे रहेगा, उसको भी जवाबी हमला बहुत ज़ोरदार ज़बरदस्त करना पड़ेगा। युद्धाभ्यास जारी हैं स्वीडन में, फिनलैंड में, बेलारूस आदि में। मगर एक जो परिवर्तन हुआ है, लोगों का ध्यान अब आज ज़मीन पर लड़े जा रहे युद्ध से कहीं ज़्यादा उस संभावना का आकलन करने में लगा है कि क्या कोई अस्थाई अंतरिम युद्ध विराम भी हो सकता है जो मौका दे यूक्रेन को अपने भंडारों में भरे गेहूं के निकास के, निर्यात के। यूक्रेन सबसे बड़ा, जिसे अंग्रेजी में ब्रेड बास्केट कहते हैं, रोटियों का भंडार था गेहूं का। वहाँ गेहूं की उपज इतनी ज़्यादा होती थी कि पूरे विश्व भर की तीस प्रतिशत ज़रूरत यूक्रेन अकेला पूरा करता था। रूस और यूक्रेन मिलकर जो गेहूं का निर्यात करते थे या खाद्य तेलों का निर्माण करते थे, वो बहुत बड़ा हिस्सा था। कभी भारत में इस बात की अटकलें लगाई जा रही थी कि क्या क्या भारत अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इस कमी को पूरा कर सकता है, मगर बहुत शीघ्र भारत को इस बात का एहसास हुआ कि इतने बड़े पैमाने पर वो अपनी आंतरिक खाद्य सुरक्षा को संकटग्रस्त कर निर्यात कर दूसरों को राहत पहुंचाने का काम नहीं कर सकता है। हालांकि भारत सरकार ने बार बार ये भरोसा दिलाया है कि जहां कहीं भी कोई मानवीय त्रासदी की संभावना है वहां खाद्य सुरक्षा के लिए भारत निश्चय ही अपनी जिम्मेदारी के साथ भूमिका निभाएगा। जहां तक खाद्य तेलों का प्रश्न है, वो समस्या और विकट है कि भारत स्वयं खाद्य तेल की संकट को महसूस कर रहा है। जिस पाम ऑयल का आयात इंडोनेशिया से करता था उस पर इंडोनेशिया ने छोटे समय के लिए निषेध लगा दिया, प्रतिबंध लगा दिया और उसकी कीमतें ऊपर चढ़ने लगी। इसी तरह मलेशिया से जिस तेल का, पाम ऑयल का आयात होता था उसको भी निरापद नहीं समझा जा सकता है। तो गेहूं की भरपाई एक सीमा तक भारत भले ही कर ले, मगर सूरजमुखी के तेल या अन्य तिलहन से पैदा होने वाले तेलों के मामले में भारत इस भंडार को पूरा नहीं कर सकता है। अब सोचने की बात यह है कि क्या रूस की प्रतिक्रिया इस मामले में क्या रहेगी कि नई फसल कटने के दिन आ रहे हैं, भंडारण का की के लिए कोई स्थान यूक्रेन के पास बचा नहीं है, उसको अपने देश में अपने बच्चे खुचे नागरिकों के लिए खाद्य सुरक्षा निरापद रखनी है तो न, पुरानी फसल निकल जानी चाहिए, नई फसल भंडारण के लिए सुलभ होनी चाहिए। तो क्या रूस उसे ये मौका देगा, और देगा तो क्यों देगा? तो उसके दो पक्ष हैं जिनके ऊपर विचार करना ज़रूरी है कि रूस ने दोनबास पर कब्जा कर रखा है, क्रीमिया प्रायद्वीप पर कब्जा कर रखा है, और यही वो मार्ग है, मारिपोल वाला मिला लीजिए, ओदेसा का मिला लीजिए, जहाँ से समुद्री जहाज़ों के जरिए गेहूं और खाद्य तेल का निर्यात यूक्रेन करता रह सकता था। रूस ऐसा क्यों करेगा? कुछ लोगों का मानना है रूस ऐसा इसलिए करेगा कि उसे कुछ देर के लिए राहत मिल जाएगी जमीन पर लड़े जा रहे उस युद्ध से जिसमें उसके सैनिक भी हताहत हो रहे हैं और थक रहे हैं। उसको एक मौका मिल जाएगा अपनी अंतर्राष्ट्रीय छवि सुधारने का, जो अब तक उस पर अमानवीय राक्षसी आचरण का आरोप लगाया जा रहा है कि हाँ उसने खाद्य सुरक्षा के मामले में आ, कुछ उदारता बरती है। और रूस को एक राहत और मिलेगी कि रूस के आक्रमण को रोकने के लिए यूक्रेन ने ओदेसा में, क्रीमिया में जो इससे जुड़े हुए समुद्री तट थे, मारिपोल में, वहाँ पर जो समुद्री सुरंगें बिछाई थी उनको साफ किए बिना कोई पानी के जहाज इस अनाज के भार को बाहर नहीं ले जा सकते हैं। यदि यूक्रेन इस काम पे कोई लिए लागू होता है तो रूस के लिए भी इस इलाके में दोबारा नौसैनिक शक्ति का प्रयोग करना अधिक प्रभावशाली साबित हो सकता है। तो ये दोनों पक्ष, कुछ अपनी छवि को सुधारने वाले, कुछ सामरिक लाभ उठाने वाले, शायद मददगार हो सकते हैं। यूक्रेन को तात्कालिक कुछ समय के लिए ये राहत पहुंचे। भारत के लिए विचारणीय होगा कि वो कैसे इस की उसकी प्रतिक्रिया क्या रहती है। एक दूसरा पक्ष है कि जो जिन इलाकों पर दोनबास के कब्जा रूस ने किया है वो औद्योगिकीकृत इलाके हैं। यही वो औद्योगिक इकाइयां हैं जहां उन कलपुर्जों का, हथियारों का, स्पेयर पार्ट्स का निर्माण होता था जिनकी ज़रूरत भारत जैसे देशों को पड़ती थी। पहले यूक्रेन में इनका निर्माण होता था और फिर युद्ध के पहले ये रूस पहुंचते थे और रूस से उन देशों तक पहुंचते थे जो रूस से सैनिक साज सामग्री का की खरीद फरोख्त करते हैं। इन सब बातों को ध्यान में रखना होगा क्योंकि इस बात के आसार बिल्कुल नज़र नहीं आते हैं कि यूक्रेन में निकट भविष्य में शांति लौटेगी और स्थिति सामान्य होगी।
इस बार इतना ही, अगली बार आपसे मुलाकात होगी, मगर तब तक हम आपको फिर ये राय देंगे कि जो कुछ चर्चा हमने किया है उसे गांठ बांधने की कोशिश करें, ठंडे दिमाग से अपने तर्कसंगत नतीजों पर तक पहुंचने की कोशिश करें। बुनियादी बात जो हम रेखांकित करना चाहते थे वह यही है कि हर देश की आंतरिक राजनीति उसकी विदेश नीति को प्रभावित करती है और दुनिया में जहां भी जो कुछ घटता है उसका कुछ न कुछ प्रभाव अनेक देशों की आंतरिक नीतियों पर पड़ता है। इसका उदाहरण इस बार हमने देखा, भारत ने जो में जो वक्तव्य कुछ दिए गए इस्लामी पैगंबर के खिलाफ या उनकी शान के खिलाफ, उसका जो प्रभाव भारतीय विदेश नीति को देखना मिल रहा है वो काफ़ी नुकसानदेह रहा है। और पिछले आठ वर्षों की कमाई धराई कमाई जो थी सऊदी अरब में, खाड़ी देशों में, कतर में, उस पर पानी फेरने का काम कर रहा है। तो ये काम सिर्फ डैमेज कंट्रोल वाला नहीं कि आप मामले को सुधारें, उस पर मरहम पट्टी लगाएं, बल्कि दूरदर्शी दृष्टि से हमको ये सोचना होगा कि भारत की आंतरिक राजनीति में जिस तरह का ध्रुवीकरण हो रहा है, किया जा रहा है, उसका क्या प्रभाव हमारी विदेश नीति, राजनय, हमारे आर्थिक और सामरिक हितों पर पड़ सकता है, खाद्य सुरक्षा पर, ऊर्जा सुरक्षा पर। यही बात दोबारा दोहराई गई है ब्रिटेन में, जहां बोरिस जॉनसन का जो आचरण है उसने उनके प्रधानमंत्रित्व को जितना कमज़ोर किया है उससे ज़्यादा कमज़ोर उसने ब्रिटेन की छवि को किया है, धूमिल किया है। और ब्रिटेन की जो संभावना थी उभरने की यूरोपीय समुदाय से बाहर आके ब्रेक्सिट के बाद, उसको भी कमज़ोर किया है। फिर जो हाँ संतोषप्रद घटनाक्रम है वो यथार्थवाद को स्वीकार करना है, जिसके आधार पर भारत ने अफगानिस्तान में पुनः एक संवाद शुरू करने की कोशिश की है। आने वालों में दिनों में देखने को मिलेगा कि क्या हो सकता है। जैसा एक भारतीय राजदूत, पूर्व राजदूत विवेक काटजू ने कहा था कि कभी कभार आदमी को मजबूर होता है शैतान के साथ भी खाने के लिए, हम उन्हें मित्र नहीं तो शत्रु कम से कम न समझें और यथार्थवादी तरीके से, अति यथार्थवादी तरीके से उनके साथ काम करने को तैयार हो। हाँ, एक दूरी बनाए रखें, एक लंबी चम्मच के साथ हम वो उस भोज में हिस्सा लें ताकि हमारा हाथ कोई पकड़कर मरोड़ न सके। फिर आते हैं हम यूक्रेन के युद्ध पर, जहां युद्ध विराम देर से ही हो सकता है, मगर क्या तात्कालिक अंतरिम युद्ध विराम कुछ राहत दे सकता है ध्वस्त यूक्रेन को और छवि सुधारने में मददगार हो सकता है रूस की? इन सब बातों के बारे में सोचिए। अगली बार मिलने तक धन्यवाद, नमस्कार।